अनाहत चक्र, रिदेस्थल में स्थित, द्वादश दल कमल की पन्खुलियों से युक्त, द्वादश स्वर नाक्षरों से सुशोबित चक्र ही, अनाहत चक्र है, अगर आपकी ओर्जा अनाहत में सक्रिय है, तो आप एक स्रेजन्शीर व्यक्ति होंगे, हर क्षन आप कुछ ना कुछ नया रचने की सोचते हैं, आप चित्रकार, कभी, कहानिकार, इंजीनियर आदी हो सकते हैं, मंत्र, यम, कैसे जागरत करें, रिदे पर सयम करने और ध्यान लगाने से, ये चक्र जागरत होने लगता है, खासकर रातरी को सोने से पूर्व इस चक्र पर ध्यान लग और सुशुना इस चक्र को भेद कर ऊपर गमन करने लगती है प्रभाव इसकी सक्रियों होने पर लिपसा कपट इंसा कुतर्क चिंता मुम दम अविवेक और रहनकार समाप्थ हो जाते हैं इस चक्र की जागरत होने से व्यक्ति की भीतर प्रेम और सम्वेदना का जाकरन होता ह इसकी जागरत होने पर व्यक्ति की समय ज्यान स्वत की प्रकट होने लगता है व्यक्ति अत्यंत आत्म विश्वस सुरक्षित चारित्रिक रूप से जिम्मेदार एवं भावनात्मक रूप से संतुलित व्यक्तित्व बन जाता है ऐसा व्यक्ति अत्यंत हितैशी एवं बिन किसी स्वार्थ के मानबता प्रेमी एवं सर्व्प्रिय बन जाता है